नमस्कार, मैं हूं विवेक प्रकाश और आप देख रहे हैं The Front. आतंकी DSP देवेंदर सिंह को लेकर रोज नए नए खुलासे हो रहे हैं। जी हां, अब नया खुलासा यह हुआ है कि 2005 में दिल्ली में सात आतंकियों को गिरफ्तार किया गया था। जी हां, मिलिट्री इंटेलिजेंस की रिपोर्ट के बाद और मिलिट्री इंटेलिजेंस की खबर के बाद दिल्ली पुलिस ने सात आतंकियों को, संदिग्ध आतंकियों को दिल्ली में 2005 में गिरफ्तार किया था, जिनके मंसूबे थे दिल्ली में दहशत फैलाना, दिल्ली में आतंक फैलाना और दिल्ली में ब्लास्ट करना। इन आतंकियों के पास से कई सारे हथियार और कई सारे दस्तावेज बरामद हुए थे, सैटेलाइट फोन भी बरामद हुए थे और कई हथियार ऐसे बरामद हुए, आर्म्स ऐसे बरामद हुए जिनके लाइसेंस भी उनके पास थे। अब एक नया खुलासा ये हुआ है कि 2005 में जो ये आतंकी पकड़े गए थे, सात आतंकी, उनमें से एक आतंकी के पास जो हथियार थे और जो वायरलेस सेट था, इन दोनों को उसके साथ रखने के लिए जो NOC दी गई थी उस पर देवेंदर सिंह के हस्ताक्षर थे। जी हां, इसी दागी DSP देवेंदर सिंह के हस्ताक्षर थे, जो हाल में Jammu Kashmir पुलिस ने जिसको गिरफ्तार किया है कुलगाम से, और इसकी पोस्टिंग जो है वो श्रीनगर एयरपोर्ट पर थी। इस दागी DSP के बारे में रोज नए नए खुलासे हो रहे हैं और तमाम तरह के सबूत हर दिन सामने आ रहे हैं कि ये किस तरह से आतंकियों की मदद करता था और उसकी एवज में मोटी रकम वसूलता था। हिजबुल मुजाहिदीन में इसके आका बैठे हुए थे और हिजबुल मुजाहिदीन के जो सरगना हैं वहाँ पे और जो आ, कमांडर हैं पाकिस्तान में बैठे हुए, जो आईएसआई के इशारों पर काम करते हैं, उन आ, उन आतंकियों से इस DSP की साठगांठ थी, वो इसको कंट्रोल करते थे। और ये आतंकी DSP जो पुलिस की वर्दी में था, जिस पे किसी को कोई शक नहीं होता था, जो देश की सेवा में लगा हुआ था और देश के लिए काम करने वाला एक ईमानदार अफसर माना जाता था, वो दरअसल शेर की खाल में छुपा हुआ भेड़िया था और देश के साथ गद्दारी कर रहा था। अब सोचिए, 2005 की ये रिपोर्ट है। 2005 में जो आतंकी दिल्ली में पकड़ा जाता है उसके पास वायरलेस सेट रखने और हथियार रखने के लिए जो दस्तावेज बरामद हुए थे, यानी कि ये जाहिर करता है कि जो दस्तावेज उसके पास थे आर्म्स के, वो लाइसेंस ही थे। लाइसेंस उसका था उसके पास, वायरलेस सेट रखने का लाइसेंस उसके पास था और उसके लिए नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट जो होता है उस पर हस्ताक्षर इसी DSP देवेंदर सिंह के थे। ये लंबे समय से देश के साथ गद्दारी कर रहा था आतंकी DSP, ये लंबे समय से ये देश के साथ फरेब कर रहा था और उन लोगों की मदद कर रहा था जो इस देश में आतंक फैलाना चाहते थे, दहशतगर्दी फैलाना चाह रहे थे और इस देश में कई इस तरह के ब्लास्ट कर चुके थे या उसके बाद जितने ब्लास्ट हुए हों उनमें कहीं ना कहीं उनका हाथ जरूर है। अब एनआईए ने एफआईआर दर्ज कर ली है। एनआईए अब इसको लेकर के दिल्ली आने वाली है। जल्द ही इसको दिल्ली लाया जाएगा इस आतंकी DSP को, और हो सकता है कि और कई तरह के खुलासे हों, क्योंकि दिल्ली में ब्लास्ट हुए, जयपुर में ब्लास्ट हुए, मुंबई में ब्लास्ट हुआ, ये सारी घटनाएं 2005 की पाँच के बाद की हैं और इतने बड़े-बड़े ब्लास्ट हुए हैं जिनमें हजारों लोगों की मौत हुई है, हजारों लोग घायल हुए हैं और वो परिवार जो है, वो पीड़ित जो हैं, वो अभी भी उस दर्द को झेल नहीं पाते जिनके लोग उन हादसों में, उन बम ब्लास्ट में मारे गए। इन सारे बम ब्लास्ट और सारे आतंकी हमलों का कहीं ना कहीं कोई ना कहीं कोई कनेक्शन इस आतंकी DSP देवेंद्र सिंह से निकलेगा ज़रूर, क्योंकि ये आतंक का इंसाइक्लोपीडिया बताया जा रहा है जो पुलिस की ड्रेस में, पुलिस की यूनिफॉर्म में रह रहा था, पुलिस की यूनिफॉर्म में काम कर रहा था, पुलिस में भर्ती था, एक बड़े ओहदे पर था और काम दरअसल आतंकियों के लिए कर रहा था। आप इंतजार करिए, इस आतंकी DSP से जुड़ी हुई एक एक खबर The Front पर हम आपको जरूर देते रहेंगे। अभी के लिए धन्यवाद।
सब्सक्राइब कर लीजिए हमारा YouTube channel The Front और बेल आइकन दबाकर नोटिफिकेशन जरूर लीजिए।